नमस्कार, मैं दिनेश कुमार चरण आप सबका इस YouTube चैनल हिंदी साहित्य का अध्ययन में एक बार फिर से स्वागत करता हूँ। और आज मैं आपके सामने लेकर आया हूँ, अगर आप स्कूल व्याख्याता भर्ती परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं हिंदी विषय से, और उसमें एक पाठ्य पुस्तक जो बारहवीं कक्षा की है वह आपके पाठ्यक्रम में रखी गई है मंदाकिनी के नाम से, और उसके पाठों का विश्लेषण मैं आपके सामने प्रस्तुत करूंगा। अगर इस तरह का विश्लेषण आपको अच्छा लगता है या फिर आपको किस तरह, अगर आप किसी प्रकार के सुझाव भी देना चाहते हो तो मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में अवश्य बताना। आज मैं एक डेमो के रूप में आपके सामने मंदाकिनी पाठ्य पुस्तक के दो पाठों का विश्लेषण करने का प्रयास करूंगा। और अगर आपको ये पाठ अच्छे लगते हैं और आपको लगता है कि मैं इसी तरह से पढ़ाता रहूं तो मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में अवश्य बताना, ताकि आगे भी मैं इसी तरह के वीडियो आपके लिए बनाता रहूं। तो आज हम शुरू करते हैं एक डेमो के रूप में, डेमो क्लासेस के रूप में कि दो पाठों का मैं आपको परिचय करवाऊंगा और उन दो पाठों में से जो भी महत्वपूर्ण प्रश्न निकलेंगे उन सब के बारे में विस्तार से चर्चा करूंगा। और आपको जैसा लगे मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में एक बार बताना अवश्य, ताकि मुझे इस बात का भान रहे कि मुझे किस तरह से पढ़ाना है, आपकी आवश्यकता या सुविधा के अनुसार मैं पढ़ा दूंगा। आप मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में अवश्य इस बात को लेकर बता देना कि किस तरह से पढ़ाऊँ ताकि आपको समझ में आसानी से आए या फिर आप जैसा उचित समझते हो। तो सबसे पहले आज शुरू करते हैं मंदाकिनी जो कक्षा बारह की पाठ्य पुस्तक है जो आपके पाठ्यक्रम में रखी गई है स्कूल व्याख्याता भर्ती परीक्षा में हिंदी विषय में अगर आप तैयारी कर रहे हो हिंदी साहित्य के लिए तो उसके लिए रखी गई है। उसका पहला पाठ है राष्ट्र का स्वरूप। राष्ट्र का स्वरूप पाठ है और ये एक निबंध है और वासुदेव शरण अग्रवाल जी का निबंध है। वासुदेव शरण अग्रवाल जी जिनका जन्म सात अगस्त 1904 को होता है, खेड़ा जिला गाजियाबाद उत्तर प्रदेश में होता है और उन्नीस सौ छियासठ में इनकी मृत्यु हो जाती है। इनके बारे में दरअसल इतना ही है कि ये पुरातत्व विज्ञान के विशेषज्ञ थे और कला, संस्कृति, साहित्य और इतिहास के मूर्धन्य विद्वान थे। और इनकी कुछ रचनाएं हैं जो हो सकता है कि आपके प्रतियोगी परीक्षा में पूछी जा सके और ये गांधी जी के विचार विचारधारा से विशेषकर प्रभावित थे। और इनकी कुछ किताबें हैं जैसे पृथ्वी पुत्र है, कला और संस्कृति है, कल्प वृक्ष है, हर्षचरित एक सांस्कृतिक अध्ययन है। और इसके अलावा भी कुछ एक महत्वपूर्ण किताब है पद्मावत संजीवनी व्याख्या, जिस पर इन्हें पुरस्कार भी दिया गया था। और इस प्रकार से इनकी महत्वपूर्ण पुस्तकें थी ये। और इसके अलावा अब हम बात करते हैं राष्ट्र का स्वरूप जो मूल निबंध है उसमें रचनाकार ने क्या बताया है। राष्ट्र का स्वरूप निबंध जैसा कि नाम से ही स्पष्ट हो जाता है कि राष्ट्र के स्वरूप के लिए ये कुछ तत्वों की व्याख्या करते हैं कि राष्ट्र का एक स्वरूप अगर हम निर्धारित करना चाहें तो उसके लिए कौन से आवश्यक तत्व है जिसके चलते हम एक राष्ट्र का निर्माण कर सकें या फिर उसके स्वरूप का निर्माण किया जा सके। और इस संदर्भ में ये तीन चीज़ों की बात करते हैं। सबसे पहले भूमि, धरती, ठीक है ना? आ, किसी भी देश के लिए आवश्यक वस्तु है देश कहलाने के लिए कि उसके पास भूमि होनी चाहिए, धरती होनी चाहिए। और धरती के संबंध में भी कई अच्छी अच्छी बातें बताते हैं कि धरती के साथ हमारा व्यवहार किस प्रकार से होना चाहिए, या फिर धरती हमें क्या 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 देती है, धरती के साथ हम किस तरह से बर्ताव करें ताकि हम राष्ट्रीयता का परिचय दे सकें। और उसके बाद में बात आती है, दूसरा तत्व बताते हैं जन, यानी कि वहाँ पर बसने वाला इंसान, उस धरती पर निवास करने वाला इंसान, उस देश का नागरिक, ठीक है। और फिर उसमें नागरिक के लिए कुछ कर्तव्यों का यहाँ पर ये उल्लेख करते हैं कि किसी भी नागरिक को धरती के प्रति किस प्रकार का व्यवहार रखना चाहिए, वो उस धरती के लिए क्या क्या कर सकता है। अगर वो एक सच्चा राष्ट्र प्रेमी है तो उसे उस धरती के प्रति कैसा व्यवहार रखना चाहिए। और तीसरी बात आती है उस जन की संस्कृति, मतलब उस देश का नागरिक जो उस धरती पर रहता है उसकी संस्कृति क्या है, संस्कृति के लिए कुछ चीज़ें भी वो निर्धारित करते हैं। तो ये था उसका मूल पाठ। और इस मूल पाठ से संबंधित अगर हम ये बात करें कि स्कूल व्याख्याता भर्ती परीक्षा में अगर हम बात करें तो उसके लिए भी कुछ प्रश्न ऐसे हैं जो वास्तव में प्रतियोगी परीक्षा में पूछे जा सकते हैं, तो वो कौन कौन से हैं। तो सबसे पहली बात, राष्ट्र के निर्माण के लिए वासुदेव शरण अग्रवाल ने आवश्यक तत्व कौन से माने हैं? सबसे पहले धरती और भूमि पर बसने वाले जन और उसकी संस्कृति। और दूसरा प्रश्न बन सकता है कि राष्ट्रीय विचारधारा की जननी है, वासुदेव शरण अग्रवाल के निबंध के अनुसार राष्ट्रीय विचारधारा की जननी क्या है, तो इसको कौन हो सकती है? इसका सही उत्तर है भूमि या धरती, ठीक है। और अगला प्रश्न है, एक जागरणशील राष्ट्र का आनंदप्रद कर्तव्य क्या हो सकता है? एक जागरणशील राष्ट्र जो होता है उसका आनंदप्रद राष्ट्र का जो नागरिक हो सकता है उसका आनंदप्रद कर्तव्य क्या हो सकता है? तो इसका होता है पृथ्वी का सांगोपांग अध्ययन करना। मतलब पृथ्वी पर जो भी उसे दिखाई देता है, चाहे पहाड़ हो, पठार हो या फिर उसकी भौतिक संरचना हो, उसके संबंध में उसे कम से कम अध्ययन किया जाना चाहिए ताकि उसके बारे में संपूर्ण रूप से वो जान सके। और अगला प्रश्न बन सकता है कि पृथ्वी की देह को किसने सजाया? वासुदेव शरण अग्रवाल के निबंध के आधार पर अगर हम बात करते हैं तो एक छोटा सा कोटेशन आता है कि पृथ्वी की देह को किसने सजाया, तो आता है ये, इसका सही उत्तर है नदियों ने। नदियों के द्वारा ही पहाड़ों को चीरकर इस प्रकार से उसको बनाया गया है ताकि मतलब एक देह को सजाया गया है। और अगला प्रश्न है, राष्ट्र के नए भौतिक स्वरूप का ठाठ खड़ा होगा किसके माध्यम से हो सकता है? अगर हम ये बात करें कि राष्ट्र का नया भौतिक अगर स्वरूप हमें बनाना है तो किसके माध्यम से बनाया जा सकता है इस पाठ के अनुसार? और विज्ञान और उद्यम के माध्यम से ही बनाया जा सकता है। तो इसका सही उत्तर है विज्ञान और उद्यम।
और अगला प्रश्न है किसके कारण पृथ्वी मातृभूमि की संज्ञा प्राप्त करती है? किसके कारण पृथ्वी है वो मातृभूमि की संज्ञा प्राप्त करती है? जन के कारण, वहाँ पर रहने वाले इंसान के कारण, व्यक्ति के कारण, आदमियों के कारण, मतलब उस देश के नागरिकों के कारण ही कोई भी धरती है, पृथ्वी है, वो मातृभूमि की संज्ञा प्राप्त करती, तो उसका सही उत्तर है जन के कारण। अगला प्रश्न है, जन की प्रगति और उन्नति संभव है, मतलब किसी भी जन की प्रगति और उन्नति कैसे संभव हो सकती है और किस मार्ग पर चलकर हो सकती है? तो इसका सही उत्तर है समन्वय के मार्ग द्वारा, समन्वय के मार्ग द्वारा। और अगला प्रश्न बन सकता है, जन का सततवाही जीवन किसके समान है? तो जीवन का सॉरी ये जो जन का सततवाही जीवन है वो किसके समान, किसके समान है? तो नदी के प्रवाह की तरह है। किसी के तरह है? नदी के प्रवाह की तरह है। तो राष्ट्र का तीसरा अंग जैसा कि बताया जन की संस्कृति है। और जन का मस्तिष्क किसे माना गया है? तो संस्कृति को जन का मस्तिष्क माना गया है। अगला प्रश्न है, राष्ट्र की वृद्धि संभव है, संस्कृति के विकास और अभ्युदय के द्वारा ही राष्ट्र की वृद्धि संभव हो सकती है। तो किसका इसका उत्तर क्या है? संस्कृति के विकास और अभ्युदय द्वारा। और अगला प्रश्न है, जीवन के विटप का पुष्प है, जीवन जीवन का विटप है जो खड़ा होता है उसका पुष्प क्या कहलाता है? संस्कृति कहलाती है। संस्कृति एक पुष्प के रूप में कार्य करती है। अगला प्रश्न बन सकता है, संस्कृति के आनंद पक्ष को स्वीकार कर सकता है या फिर कौन करता है? तो जो सहृदय व्यक्ति होगा वही उसके आनंद पक्ष को स्वीकार करता है। और अगला प्रश्न बन सकता है कि संस्कृति का अमित भंडार भरा हुआ है, संस्कृति जो होती है उसका अमित भंडार किसके, किससे भरा हुआ होता है? लोक गीतों और लोक कथाओं से भरा हुआ होता है। अगला और अंतिम प्रश्न बन सकता है, मेरे अनुसार राष्ट्रीय जन अपने मानसिक भावों को प्रकट करते हैं। राष्ट्रीय जन जो होते हैं राष्ट्रीय मानसिक भावों को कैसे प्रकट करते हैं? साहित्य, कला, नृत्य, गीत, आमोद प्रमोद, इन सब के माध्यम से वह अपने मानसिक भावों को प्रकट कर सकते हैं। ठीक है, तो इस प्रकार से ये एक निबंध था वासुदेव शरण अग्रवाल का, जो राष्ट्र का स्वरूप के नाम से लिखा गया है। और एक और मैं आपको कहानी के बारे में बताने वाला हूँ। कहानी है सूर्यबाला की, इसका मंदाकिनी का दूसरा पार्ट है जिसका नाम है निर्वासित। ये कहानी है सूर्यबाला की कहानी है। इनका जन्म 1943 में होता बनारस उत्तर प्रदेश में। इनकी कुछ रचनाओं में जैसे मेरी संधि पत्र, सुबह के इंतजार तक, अग्नि पंखी, ये तीनों उपन्यास है। कात्यायनी संवाद, एक इंद्रधनुष, अजगर करे न चाकरी, ये तीनों ही कहानियां हैं इनकी। तो इस प्रकार से ये सूर्य बालाजी का परिचय है। और निर्वासित एक कहानी है जो वास्तव में एक व्यक्ति जो जिसके दो पुत्र हैं और माँ बाप दोनों ज़िंदा है पिता है किसी विभाग में नौकरी कर रहे थे और रिटायरमेंट के बाद घर रहने को आते हैं और उनके जो दो बेटे हैं, राजेन और रणधीर, और राजेन की पत्नी का नाम रीमा है। और दरअसल जब वो वापस आते हैं तो उसके बाद में राजेन जब एक बार शहर में रह रहा होता है, लेकिन कहीं ना कहीं चाहता है कि अपने पिताजी को भी वो पिता और माता दोनों को भी शहर में ले जाए। जैसे ही वहाँ पर उससे ले जाता है तो वहाँ पर जो गाँव का जो घर था वो भी वहाँ पर किराए पर दे दिया जाता है। लेकिन बाद में उन दोनों की राजेन और रणधीर के जो माता पिता उन सब की मनस्थिति का यहाँ पर चित्रण किया गया है कि एक बूढ़े माँ बाप की सेवा करने के बदले उन्हें दोनों बेटों में बांट दिया गया। माँ एक बेटे के साथ रहती है बेटा दूसरे, पिता है वो दूसरे बेटे के साथ रहता है। इस प्रकार से अब वो बुढ़ापे में जब उन्हें साथ रहने की आवश्यकता है तो उन्हें दोनों बेटों में बांट दिया गया है। मतलब इस प्रकार जो एक मानवीय संवेदना है वहाँ पर किसी प्रकार की नहीं रहती है। और बेटों को जिस प्रकार से वास्तव में एक फ़र्ज़ बनता है कि उनकी सेवा की जाए तो इस स्थिति में वहाँ पर सेवा भी नहीं होती है। और इस पाठ में कुछ प्रश्न बन सकते हैं जो मैंने बनाने की कोशिश की है। और एक कथन है, सब कचौड़ी पकौड़ा एक तरफ़ और अपना सुराज एक तरफ़। यह कथन किसका है? ये बूढ़ी दरोगानी का कथन है। जब राजेन के द्वारा माता पिता को शहर बुला लिया गया है तो, तो उस समय जब वो आ रहे होते हैं तो उनके बीच में एक बूढ़ी दरोगानी गाँव में वो कहने वाली होती है कि सब मतलब वो जो अफसरशाही का ठाठ होता है उसको लेकर बात होती है तो वहाँ पर वो कहते हैं कि वास्तव में अपना स्वयं का सुराज सुराज ही होता है बाकी सब अपनी जगह होता है। अगला प्रश्न है वृद्ध दंपति के कितने बेटे हैं? तो दो बेटे हैं एक का नाम राजेन है दूसरा का नाम रणधीर है। राजेन की पत्नी का क्या नाम है? रीमा नाम है। और अगला प्रश्न है, रामेश्वर से लाई गई चीज़ किसके प्रति लगाव जिसके प्रति लगाव रहता है, वो साथ लेकर जाता है, और ये इसका नाम ये है तांबे का लोटा जो रामेश्वर से लाई गई थी, और उन दोनों का इसके प्रति अनुराग था, लगाव था, जिसके चलते वो शहर भी उसे साथ लेकर जाती है। और नौकर का नाम इसमें क्या होता है? जमुना होता है। और बाबूजी कौन सी किताब पढ़ रहे थे? वहाँ पर रहते हुए राम तीर्थ ग्रंथावली के नाम से किताब थी, उसको पढ़ रहे थे। और अगला प्रश्न है बाबूजी को कौन सी सब्ज़ी ज़्यादा पसंद थी? कटहल की सब्ज़ी ज़्यादा पसंद थी। जब वो बेटा और बहू दोनों होटल पर चले जाते हैं तो पीछे इस तरह की एक बात होती है कि उन्हें बहुत, उन्हें तो बहुत पसंद है, वो खा लिया करे। और निर्वासित कहानी का अंत किस प्रकार का है? करुणा युक्त और दुखांत होता है, क्योंकि उन दोनों के बीच में दोनों बेटों में माँ बाप को बांट दिया जाता है। अगला प्रश्न है, पति पत्नी के दोनों बेटों के बीच बांटना किस तरह की पीड़ा है? बाण विद क्रोच युगल की मौन मूक पीड़ा पीड़ा है तो इसमें ये किया गया है। और कहानी की अंतिम पंक्ति क्या है? माँ निषाद प्रतिष्ठा त्वम गम शाश्वती महा। इस प्रकार से कहानी का अंत होता है। तो ये थे दो पाठों का विश्लेषण। अगर आपको ये पाठों का विश्लेषण अच्छा लगा है या कैसा लगा है, मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में अवश्य बताना, ताकि मैं आगे इसी तरह से आपको पढ़ाता रहूँ। दोस्तों, आशा करता हूँ मेरे द्वारा दी गई जानकारी आप सबके लिए उपयोगी साबित होगी। आज के लिए इतना ही। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।